Hello friends, welcome to study with concepts. देखिए, अभी तक मैंने आप लोगों को दो लेक्चर्स में आप लोगों को बता चुका हूँ, दो लेक्चर्स में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि किस प्रकार से हम स्क्वायर को हम किसी भी नंबर के स्क्वायर को हम इजीली निकाल सकते हैं। ठीक है, आज मैं आप लोगों को क्या बताने वाला हूँ कि किसी भी नंबर का अगर आपको स्क्वायर बताना है जिसके unit digit में क्या है, फाइव है, है ना, जिसके unit digit में क्या है, फाइव। फिर यहाँ पर कोई भी नंबर हो उससे हमें मतलब नहीं है। अगर unit digit अगर फाइव है और इसका मुझे क्या बताना है, स्क्वायर, तो देखेगा हम कितनी जल्दी इसका आंसर हम लोग निकाल लेंगे। जैसे कि मैंने आपको कहा कि भैया पाँच का स्क्वायर कितना होता है, ये तो सभी लोगों को पता है, पच्चीस होता है। ठीक, मैं आप लोगों को कह रहा हूँ पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, तो जिसको याद है वो तो बता देगा, लेकिन जिसको याद नहीं है वो कैसे करेगा, देखेगा। सबसे पहले unit digit यहाँ पर जैसे ही मैंने देखा पाँच, पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, मैंने यहाँ पर आखिरी में लिख दिया पच्चीस। ठीक, अब इस वन के बाद अगला नंबर क्या आता है, टू आता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, वन इंटू टू टू, तो बस ये टू को कहाँ लिख दो, इस पच्चीस के आगे लिख दो टू ट्वेंटी फाइव। तो भैया पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, टू ट्वेंटी फाइव। मैंने आपसे कहा पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा, किसका, पच्चीस का, तो आप मुझे बताओगे, जैसे ही मैंने देखा unit digit पाँच है तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। ठीक, और इसके जो आगे वाला नंबर है दो, दो के बाद क्या आता है तीन, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, टू थ्री ज़ा सिक्स, बस इस सिक्स को आगे लिख दो, तो सिक्स ट्वेंटी फाइव क्या होता है, पच्चीस का स्क्वायर होता है। मैंने आपसे कहा पैंतीस का स्क्वायर कितना होगा बताओ, आप क्या करोगे, इस पाँच का स्क्वायर करोगे कितना, पच्चीस, उसके बाद तीन के बाद क्या आता है चार, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब बारह सौ पच्चीस क्या होता है, पैंतीस का स्क्वायर होता है। पैंतालीस का स्क्वायर कितना होता है, कैसे बताएंगे, पाँच का ये स्क्वायर कर दो पच्चीस, और चार के बाद क्या आता है, पाँच आता है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है, इसको आगे लिख दो, तो बीस सौ पच्चीस, टू जीरो टू फाइव क्या होता है, फोर्टी फाइव का स्क्वायर होता है। देख रहे हो आप कितनी जल्दी आंसर आ रहा है। मैंने आपसे कहा सेवेंटी फाइव का स्क्वायर बताओ, कैसे बताओगे, इस पाँच का क्या कर दो स्क्वायर, कितना हो जाएगा पच्चीस, सात के बाद क्या आता है आठ, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो बस इस फिफ्टी सिक्स को आगे लिख दो, तो फाइव सिक्स टू फाइव क्या होता है, सेवेंटी फाइव का स्क्वायर। मैंने आपसे कहा कि मुझे बताओ भैया कि एक सौ पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा, किसका, एक सौ पच्चीस का स्क्वायर, तो बस जैसे ही मैंने unit digit देखा पाँच, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है सर, पच्चीस, बारह के बाद क्या आता है, अभी दोनों को लेंगे, बारह के बाद क्या आता है तेरह, तो बारह इंटू तेरह कितना होता है एक सौ छप्पन, तो बस इसके आगे लिख दो, तो one five six two five क्या होता है एक सौ पच्चीस का स्क्वायर। देख रहे हो आप कितनी जल्दी आंसर आ गया मेरा, है ना, कितनी जल्दी आंसर आ गया एक सौ पच्चीस का स्क्वायर। मैंने आपसे कहा चलो एक सौ पचहत्तर का स्क्वायर बताओ, आपने बहुत जल्दी से मुझे बता दिया कि भैया पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, सत्रह के बाद आता है अठारह, दोनों को कर दिया मल्टीप्लाई, तो सत्रह इंटू अठारह होता है तीन सौ छः, तो बस मैंने यहाँ लिख दिया थ्री जीरो सिक्स। तो भैया three zero six two five क्या होता है एक सौ पचहत्तर का स्क्वायर होता है। क्या इतनी चीज़ें सभी लोगों को क्लियर है? कहीं पर भी डाउट है तो एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लीजिएगा, है ना। Three zero six two five क्या हो जाएगा एक सौ पचहत्तर का स्क्वायर। अब मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूँ, होमवर्क का आंसर आप लोग को कहाँ देना है भैया, कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है आप लोगों को बताना है कि पैंसठ का स्क्वायर कितना होगा, आप लोगों को बताना है एक सौ पैंतालीस का स्क्वायर कितना होगा, आप लोगों को बताना है दो सौ पैंतीस का स्क्वायर कितना होगा। क्लियर हो गया सभी लोगों को? ठीक, तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, इस होमवर्क का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्लियर हो गया सभी लोगों को? अगर ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो भैया लाइक करिएगा वीडियो को, है ना, और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा ताकि बहुत से लोगों तक पहुंच जाए, है ना, जिसको ज़रूरत है उन उनके तक पहुंच जाए। अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ शेयर भी करिएगा। जब तक हमारी लाइव क्लासेस स्टार्ट नहीं हो रही है, किसी कारणवश हमारी लाइव क्लासेस अभी नहीं हो पा रही है, तो जब तक नहीं हो रही है तब तक मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट जो ट्रिक्स हैं जो कि आपके कैलकुलेशन में आपको हेल्प देगी, तो वो ऐसे वैसे मैं वीडियो आपको लाते जाऊंगा। क्लियर? फास्ट कैलकुलेशन के लिए। क्लियर हो गया? तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।